आइए दोस्तों, आज हम आपको एक बेहतरीन सी टिप बताते हैं। जो ये नेट वाला कपड़ा होता है, इसके अंदर ये जो मोती लगे होते हैं, ये देखिए ये लोहे के होते हैं और इसके अंदर रिपीट भी होता है। ऐसे करके ये इसको खोलो आप ऐसे खींच के तो ये फट जाते हैं। तो इनको आराम से और फिनिशिंग से किस तरीके से अगर आप निकालेंगे, इसके लिए मेरे पास सिर्फ दो तरीके हैं जो मैंने यूज करे हैं। तो वो तरीके मैं आपको भी और आपके साथ भी शेयर करना चाहता हूँ। तो ये देखिए, जैसे कि हम अगर इसको खींचेंगे ऐसे करके, ऐसे करके खींच रहे हैं, देखिए किला खींच देते हैं ये, ये देखिए खींचा, ये कपड़ा इसके अंदर आ गया, ये कपड़ा भी आ गया। और ये देख रहे हैं ये, ये कढ़ाई है तो कढ़ाई भी खुल गई। और खुलने के बाद में ये देखिए ये हल्का सा यहाँ पे ये सुराग हो गया। ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार ये कढ़ाई पे ये लगे होते हैं, ये प्लेन में भी लगे होते हैं। तो प्लेन में अगर आप खींचेंगे और ऐसा सुराग हो जाएगा नेट में, ये देखिए ये दिख रहा है इतना बड़ा सुराग है। अगर इस तरीके से अगर सुराग हो जाता है तो आप पहनेंगे तो वो अजीब सा लगेगा, बहुत गंदा सा लगेगा। तो इसको किस तरीके से आराम से आप निकालेंगे, तो एक तो तरीका इसके अंदर ये है कि इसको आप आराम से ऐसे करके पकड़िए, इस तरीके से। अगर हाथ से पकड़ सकते हैं सही करके तो इसको ऐसे करके घुमा दीजिए, ऐसे करके आराम से देखिए ये घुमाएंगे, इस कपड़े को नीचे पकड़ के रखेंगे, क्योंकि अगर कपड़े को अगर आपने ढीला छोड़ दिया तो वो फट जाएगा। तो कपड़े को नीचे वाले को ज़बरदस्त ऐसे करके दबा के एकदम जैसे मैंने पकड़ रखा है, इस तरीके से आप पकड़ के रखेंगे और इसको ऐसे करके घुमाते रहेंगे। ये देखिए ये घुमाते घुमाते ये पूरा इस देखिए बिल्कुल फिनिशिंग से, कोई इसके अंदर कपड़ा नहीं आया है। ये लॉक इसका इसके साथ आ गया घूमने से। और ये देखिए ये कपड़ा है जहाँ से मैंने ये निकाला था, ये देखिए यहाँ पे कोई पता नहीं चल रहा है जहाँ से हमने खींचा है ये, ये देखिए ये फट गया है। निकालने का तरीका यही है कि आप उसको सही तरीके से इसको ऐसे करके, जो ये कपड़ा है देखिए ऐसे करके, नाखून है तो नाखून से ऐसे करके पकड़ के रखिए, बिल्कुल कपड़े को नहीं हिलने दें। इस तरीके से आप ऐसे करके देखिए घुमाएंगे, ये देखिए बिल्कुल कोई तार नहीं, नहीं आया इसके साथ। तो ये सारा कपड़ा यहीं की यहीं रह जाता है, ये देखिए इस तरीके से। और दूसरा तरीका इसके अंदर क्या है कि अगर आपको इस तरीके से आपसे नहीं पकड़ में आ रहा है तो आप इस कपड़े को यूँ पकड़ें और ये पिलास, पिलास की मदद से इसको ऐसे करके जो इसकी जड़ है ये यहाँ पे, ये देखिए इस तरीके से जड़ में पकड़ेंगे और इस कपड़े को ऐसे करके पकड़ लेंगे हाथ से और इसको यूँ करके दबाएंगे।
ये देखिए ये निकल गया आराम से। ये देखिए इसमें भी आपका कुछ नहीं फटेगा। कई बार क्या होता है जब हम इसको प्लास से ऐसे करके निकालते हैं, ये देखिए एक दो और निकाल के दिखाता हूँ ऐसे करके। अब ये जो निकाला है हमने, इसका लॉक खुल गया है, इसका जो नीचे का पोर्शन है वो नीचे ही रह गया है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए ये रह गया, देखिए ये लॉक इसका कैसा होता है, ये देखिए ये ऐसा लॉक होता है, ये जैसे हम ये वो गिर गया हमारा, तो ये लॉक जो होता है ये कई बार सही करके अगर इसमें यहाँ पे अगर आपका प्लास फंसेगा सही करके तो वो लॉक को खोल देगा और आपका आराम से जो मैंने निकाले हैं देखिए यहाँ से कोई भी कोई कहीं पे भी कट नहीं है। ये देखिए इस तरीके से आप आराम से कर सकते हैं। वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.